सो यह देखिये जत्था इतनी सारी कितने स्टेरोइड कितनी मात्रा में कैसे शुरुआत करनी है लिए एक डबी की किमत कोई दो हजार कोई बाइस सो किस्टेरोइड क्या लेने यह दिशा में चलाया हुआ तीर कामियाभी से लक्षे पर लगता है स्टेरोइड इस नॉट फो स्टेरोइड सेथ के लिए हानिकारक है लेकिन प्रफेशनल इसका इसक्वाल करते हैं और किस तरीके से सेफेस्ट बेसे करते हैं मोगो मैं आपके साथ श्टो करूँ गाइज वेलकम चीद चैनल आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में और आज वरकाउट होने वा और सबसे पहली में तो पुन बात स्वरेड सेहत के लिए हानिकारक है इसका सेबन ना करें यह मैं अपनी दिखा रहा हूं आपको मैं सक्षम हूं मैं ले रहा हूं आप ना ले मैं किसी को एडवाइज नी कर रहा हूं इसके लिए यहानिकारक है लेकिन मैं अपना प्रोफा यह ऊचिपए उसे किया एक उसे अचीव करने के लिए तोब्स मिलते हैं जिसे पर हो The first workout लेते हैं सरक्रेपर ट्रेनिंग के अंगर मैशर्केun होता क्या है एप किक इमने मेए कोश्चन होगा उसे क्लियर कर देता dispat circuit training होता है आप अभी मेलोंगा flat bench और flat bench के साथ दोगा मैं flat पे ही dumbbell press और उसके बाद मेलोंगा फिर flat पे ही dumbbell fly तीनो वर्काउट का mixture करके एक blend बनाऊंगा मैं 15 repetition 12 to 15 repetition in each set तो वर्काउट होने वाला है बहुत ही जाद अतावरतोर और होने वाली चलो वर्काउट करते हैं और अल्टीमेट वर्काउट विद गोड़ वाइब्स वान टू फ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एक लंबा सांस लेना है यह होल्ड करना फिर प्रेस करना है कि वान अब बेस्ट वर्काउट फ्लेट बेंच इसे कभी अवाइड ना करें आप बारा से पंदर रेपेटिशन और इसके साथ में मलूंगा बिल्कुल कोई स्टॉप नहीं है इस एक्सेसाइज के अंदर में उस वान तू थ्री पोर फाइफ पहला लाइट वेट से लिया मैं तीन तीन सेट लोगा क्योंकि आज फर्स दे है और उसके बाद यहां प्लाई वान तू थ्री टेक लॉंग ब्रेथ एन अलबो नीचे और प्रेस्ट स्क्वीज होल्ड डाउट इस इस दे वर्काउट मैं आप और जब कटिंग सेशन पर हम आ गए है तो वर्काउट के बीच बीच में पोजिंग देना अती आवश्यक है तीनों को ले लिए 12-15 रेपेटिशन का पहला सेट यह होता है मेरा एक वर्काउट मिलते हैं सेकंड वर्काउट पर अभी है सेकंड वर्काउट की बारी और ब्र 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 12-15 रेपेटिशन विद फुल फॉर्म और स्टेरोइट सेट के लिए हानिकारक है लेकिन प्रफेशनल इसका इसक्वाल करते हैं और किस तरीके से सेफेस्ट बेसे करते हैं मोगों मैं आपके साथ शो करूँ रहा यह मैंने ले लिए मैं किसी को फोर्स नही चीज है और हम भाई मैं ले रहा हूं मैं देख रहा हूं मैं देख रहा हूं मैं पहले सब चीज़ा कर चुका हूं आम एडवांस लेवल लेट स्वा इसका सेवन ना करें आप सब इसका सेवन ना करें I'm just showing my journey मैं अपनी जर्नी शो कर रहा हूं बेफर्स्ट विट आप पंप कैसा रहा है निखिल तो निखिल को बढ़िया पंप दिख रहा है अभी हम ने लिया इंकलाइंट वार्बल से अभी हम लेंगे डंबल से यह पहला सेट शो कर रहा हूं मैं आपके साथ हर सेट में आप बढ़ाएं और यह फर्स दे इसलिए 15 तक लेके जा रहा शॉटकट से बड़ी बंती नहीं खराब हो जाती है तो प्लीज शॉटकट्स पे निरबर ना हो यह हुगा मेरा सेकेंड वर्काउट और मॉस्ट इंपोर्टेंट टिप्स अम अगें टेलिंग यूँ आट स्टेरोइड इस नॉट फो एमिल्स इंसानों के लिए अच्छे इसमें बहुत सी गंदी चीज़ें यही होती है जो आपके शरीर को खराब करती है आपके और गन्स को खराब करती है लेकिन अम लेंगे वाईर तकड़े हो को दिखाऊंगे जैश्री आप फाइनल वर्क आउट थर्ड वर्क आउट डिकलेंग वेंच मैंने फ्लेट से स्टाट किया इंड लाइन पर गया मैं डिकलाइन पर गर रहा हूं और इसके साथ वार बेस्ट वरकाट अगेन आम तेलिंग यू फोर लोर जेस्ट फैट अगर आपको शेप देना है 12-3-4-5-6-8-9-10-12 12-12 एपको मेंटेन करने और इसके सब क्या लेना है वो शोग रोकाट का जो मेरा सेकंड सेट है विच इस वेरी इंपोर्टन फोर लोर चेस्ट फैट जो चेस्ट पर आपके फैट जमा हो जाता है यह लाना है और अजस्ट आइट और फिल द वीट सांस लेने का और छोड़ने का बहुत बड़ा रोल है जब आप इस तरीके से जाते हैं सांस लेंगे आप जब यहां लाते हैं तो स्क्वीज करना है यह देखो टाइट करना है फिर छोड़ना फिर लेना तो यह इसके साथ मुझे क्या लेना है लास्ट वर्काउट वो अगें विट सेम फ्लो मेंटें यूर पोस्ट्चर ओवर ट्रेनिंग से बचे अगर आप करेक्ट वे में ट्रेनिंग कर रहे हैं तो नो वन हैस राइट तो बीच यू सही दिशा में चलाया हुआ तीर काम्याभी से लक्षे पर लगता है तो रेपेटिशन 10-12 मैंने आपको लेकर दिखाए इंसेट वर्काउट कंप्लेट किया है अब मैं दिखाता हूँ आपको कि स्टेरीट क्या लेने तो यह देखिए जत था इतनी सारी और खाली ना मेरे सब्सक्राइब करना ना बूले और कल की वीडियो में आपने एक देखा होगा कि बंदा एक वो कर रहा था शेयर आयू दरा कमान मेरे शेयर तो वीडियो को प्यार देना है वीडियो कैसी लेगी प्लीज कमेंट सेक्षिन में बता दिए इफ यह अनी काइंड और सजेशन फो मी धन कमेंट मी एं उसके बाद शेयर कर दीजिए थैंक यू सो मच